Welcome to guys my new video. तो गाइस आज मेरे पास जो फ़ोन आया हुआ है ये मोटो कंपनी का है गाइस। इसमें जो प्रॉब्लम है ये इसका है चार्जिंग पिन ख़राब। तो गाइस इसमें चार्जिंग पिन प्लकिंग करते हैं तो यहाँ पे गाइस कोई रिस्पॉन्स नहीं देता है, पर ये फ़ोन ऑन है गाइस। इसमें जो प्रॉब्लम है वो चार्जिंग पिन का है। तो आज के वीडियो में गाइस इसका चार्जिंग पिन करेंगे रिप्लेसमेंट। तो गाइस इस फ़ोन को पहले तो यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करके गाइस इसका सब बोर्ड जो है उसे बाहर निकाल लेते हैं और बाहर निकाल के गाइस इसमें जो पहला स्टेप है इसका चार्जिंग करेंगे रिप्लेसमेंट, क्योंकि ये फ़ोन जो है ये चार्ज नहीं पकड़ रहा है और ये फ़ोन जो है गाइस ऑन है, इसका पावर की काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे जो है गाइस मैं इसे सब बोर्ड को बाहर निकाल लेता हूँ और यहाँ पे इसका जो चार्जिंग पिन है इसे करेंगे रिप्लेसमेंट। इसे काफ़ी आसान है गाइस इसका चार्जिंग पिन रिप्लेसमेंट करना। तो यहाँ से गाइस इस सब बोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं और बाहर निकाल के इस चार्जिंग पिन को रिप्लेसमेंट करेंगे, क्योंकि ये चार्जिंग पिन ख़राब है गाइस। तो यहाँ पे जो है मैं चार्जिंग पिन को निकाल के एक नया चार्जिंग पिन को बैठाऊंगा। तो यहाँ पे जो गाइस मैंने चार्जिंग पिन निकाल लिया है और यहाँ पे जो है नया चार्जिंग पिन बैठा रहा हूँ। यहाँ शोल्डर से इसे बैठाऊंगा। काफ़ी इजी स्टेप होता है गाइस चार्जिंग पिन रिप्लेसमेंट करना। तो देख सकते हैं गाइस इसे काफ़ी अच्छी तरह से पहले सोल्डरिंग कर लेते हैं चारों तरफ से, क्योंकि मोटो के फ़ोन में जो है गाइस चार्जिंग पिन का काफ़ी कम सपोर्ट होता है। तो देख सकते हैं गाइस इससे पहले जो है साइड का मजबूत कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ से जो है गाइस इसके पांचों जो पिन है उसे काफ़ी अच्छी तरह से सोल्डरिंग करना पड़ता है, क्योंकि गाइस इसमें जो है चार्जिंग प्लकिंग करने से जो है इसका जो पीछे के पांच पॉइंट होते हैं वो काफ़ी लूज हो जाते हैं। तो पहले इस गाइस इसका जो है पट्टी को अच्छी तरह से क्लीन कर लेते हैं, क्योंकि इस पे काफ़ी मॉइस्चर लगा हुआ है। उसके बाद गाइस इसको फिटिंग करके देखते हैं जो इसमें चार्जिंग का प्रॉब्लम था वो सॉल्व होता है कि नहीं। तो यहाँ पे जो गाइस मैंने इसे अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। कभी भी गाइस अगर आप लोग के पास मोटो के फ़ोन आते हैं उसका जो चार्जिंग पिन रिप्लेसमेंट करना होता है काफ़ी इजी ट्रिक होता है। तो इस तरह इसे ओपन करके अच्छी तरह से आपको सोल्डरिंग करके इसे चार्जिंग पिन को बैठा देना है और जो है गाइस इसमें जो चार्जिंग का प्रॉब्लम होता है वो सॉल्व हो जाता है। तो यहाँ पे गाइस मैंने चार्जिंग पिन रिप्लेसमेंट कर दिया है। अभी गाइस आप लोग को चार्जिंग प्लगिंग करके दिखा देता हूँ इसमें जो प्रॉब्लम था चार्जिंग का वो सॉल्व हुआ कि नहीं। कभी भी गाइस अगर आप लोग के पास मोटो का फ़ोन आता है तो चार्जिंग प्रॉब्लम है तो गाइस उसका चार्जिंग पिन कर दो रिप्लेसमेंट। तो देख सकते हैं गाइस ये फ़ोन चालू हो गया है। अगर गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को subscribe कर देना।
इसमें जो गाइस प्रॉब्लम था वो चार्जिंग पिन का ही था तो मैंने इसे चार्जिंग पिन रिप्लेसमेंट किया, ये फ़ोन चार्ज उठा लिया है। तो यहाँ पे जो है गाइस ये ऑलमोस्ट जो मोटो के फ़ोन होते हैं वो चार्जिंग पिन से चार्जिंग का प्रॉब्लम आते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर।